हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, एनालिसिस करने वाले हैं कि क्या Disability pension ऑफिशियली अनऑफिशियली बंद होने जा रही है, क्या AFT में केस जीतने पर भी Disability pension नहीं मिलेगी, आखिर ऐसा क्यों? देखिए, मैं कुछ आपके सामने सबूत भी पेश करूंगा, बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो स्टेप बाय स्टेप आपको मैं दिखाऊंगा ताकि आप भी समझ सकें कि आखिर चल क्या रहा है। क्या सरकार सुप्रीम कोर्ट का सहारा लेगी, क्या हो सकती है आगे की राह पेंशनर्स के लिए, जो भी डिसेबल्ड सोल्जर्स हैं उनके लिए, क्योंकि Disability pension अगर उनको नहीं मिलती है, उनको काफ़ी चक्कर काटने के बाद AFT में कुछ उनको पेमेंट करनी पड़ती है, कुछ पैसा खर्च करने के बाद भी अगर वो केस जीत भी जाते हैं तो फिर भी उनको Disability pension नहीं दी जा रही है। लाइफ स्टाइल डिसीज़ बोल के, चाहे आप एग्जाम्पल ले लीजिए आप डायबिटीज़ मेलाइटस का, हाइपरटेंशन का, और भी कुछ ऐसी डिसीजेज हैं जिन पर जो है रोक लगा दी गई है, या कह सकते हैं कि पूरी तरह से उसको क्या है होल्ड पे रखा गया है, स्टे पर रखा गया है AFT से केस जीतने के बाद भी। तो आज के अपने इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर एनालिसिस करने वाले हैं। बहुत सारी चीज़ें कड़ी दर कड़ी मैं आपको जोड़ के दिखाऊंगा ताकि आप भी समझ सकें कि आखिर चल क्या रहा है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए, और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आपसे उम्मीद करूंगा कि आप कमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक भी करें। चलिए शुरुआत करते हैं अपने आज के वीडियो की। देखिए, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर एक रिप्लाई दिखाता हूँ, जो रिप्लाई आया है डायरेक्टरेट ऑफ वेटरन्स से, एयर हेडक्वार्टर। जी हाँ, एयर वेटरन्स की तरफ से जो है एयर हेडक्वार्टर से रिप्लाई आया है, एक M W O H F O हैं उनके पास। रिप्लाई ऑफ रिप्रेजेंटेशन, यहाँ पर इन्होंने देखिए क्वेरी डाली थी कि देखिए हमारा केस AFT लखनऊ से 18 अप्रैल 2023 को जो है हम जीत गए हैं, और OA नंबर है उनका triple one nine of two zero two two. उनको Disability pension दी गई है, वहाँ पर ग्रांट कर दी गई है क्योंकि वो केस जीत चुके हैं, लेकिन अभी तक हमें जो है पेंशन शुरुआत नहीं की गई है। तो further the matter entails a policy discussion decision for implementation for which case file is already processed. देखिए, आपके जो केस की फाइल है ऑलरेडी प्रोसेस्ड है and pending at air headquarter level, और जो ये फाइल है वो एयर हेडक्वार्टर लेवल पर जो है पेंडिंग दिखा रही है अभी। Post outcome and decision of air headquarter case will be processed as per directions. जैसे ही देखिए एयर हेडक्वार्टर से डिसीजन आता है, आपका केस जो है उसी आधार पर जो है प्रोसेस कर दिया जाएगा। देखिए यहां पर ऐसे बहुत से केस हैं जो दिसंबर 2022 के भी हैं Disability pension के, हाइपरटेंशन, डायबिटीज मेलाइटस, लेकिन अभी तक उनकी पेंशन, मेरे पास एक अक्टूबर 2022 के केस आए जो जीते हुए थे, उन्होंने बताया कि देखिए अभी तक उनको लगभग एक साल पूरा कंप्लीट हो चुका है, उसके बाद भी उनकी पेंशन शुरुआत नहीं हुई है। मेरे पास देखिए कुछ कमेंट्स आए जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। सर, ये पता लगा है कि सारे नाना केस को लेकर आर्मी के थ्रू गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट जा रही है, यानी जो भी एन ए एन ए केस हैं उस पर निपटारा नहीं किया जा रहा है, उनको होल्ड करके रखा जा रहा है और आर्मी के थ्रू गवर्नमेंट जो है सुप्रीम कोर्ट जाने का मन बना रही है। आप इस पर एक वीडियो बनाइए ताकि सारी जो चीज़ें हैं वो क्लियर हो सकें। देखिए मैं आपको यहाँ पर उनका एक कमेंट और दिखाता हूँ। उन्होंने देखिए ये बताया कि all A F T order of N A N A cases has been returned by A D G P S four stating that the case pursue to Supreme Court came to through reliable sources. देखिए उनको पता चला है कि देखिए ये जो है यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट जाने का विचार मना रही है सरकार, इस वजह से इन पर कोई भी अभी तक डिसीजन नहीं लिया जा सका है। देखिए अब हम कुछ सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स देखेंगे, AFT का ऑर्डर्स देखेंगे और आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप मैं बताने वाला हूँ। देखिए जैसा इन्होंने बताया कि देखिए सरकार सुप्रीम कोर्ट जा सकती है कि जो भी एन ए एन ए केस हैं कि देखिए नोट एट्रीब्यूटेबल है, नोट एग्रीवेटेड है, तो ऐसे कंडीशंस में अगर AFT जजमेंट दे रही है कि इनको देखिए पेंशन मिलनी चाहिए तो उसको लेकर एक पूरा ड्राफ्ट तैयार होगा और उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट में केस किया जाएगा। यहाँ पर देखिए उनका जो कहना, लेकिन मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें दिखाना चाह रहा हूँ कि देखिए AFT जजमेंट किस आधार पर देती है। उन्होंने देखिए यहाँ पर बताया कि the association said that the AFT is only passing orders based on law settled by the Supreme Court. AFT judgment कैसे देती है? देखिए जो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस हैं, हायर कोर्ट की गाइडलाइंस हैं, उनके आधार पर ही AFT जजमेंट देती है। Many such orders have been challenged and upheld till the apex court by detailed judgments. Detailed judgment के साथ ऑनरेबल हाई कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट में इन कोर्ट्स को जो है चैलेंज किया गया, लेकिन वहां पर जीत किसकी हुई? जीत हुई जो AFT ने ऑर्डर्स दिए उन्हीं ऑर्डर्स को माना गया। In that sense the statement of the AG, जो उन्होंने कहा कि देखिए जो एक Disability के नाम का रैकेट चल रहा है AFT में, वो पूरी तरह से गलत है, उनकी उंगली जो उठाना है पूरी तरह से नाजायज है। It said that more than 15,000 disability pension cases have been decided in favor of disabled soldiers by the Supreme Court. 15,000 से ज़्यादा Disability पेंशन के केस जो हैं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, AFT के द्वारा, हाई कोर्ट्स के द्वारा यहाँ पर सोल्व किए गए हैं। And to call all the cases are racket does not behove the AG. On tenth December 2014 in Bench matter led by the civil, civil appeal 418 of 2012, 2012 की बात है। देखिए यहाँ पर जो बहुत सारे केस थे, कह सकते हैं कि more than 800 appeals filed against disabled soldiers by the MOD. MOD ने सुप्रीम कोर्ट में यहाँ पर एक याचिका डाली और 800 अपील्स के आसपास जो बंच था पूरा उनको कलेक्ट किया और वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में ले गए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उसको डिसमिस कर दिया गया on a single day by a 3 जज बेंच ऑफ द अपेक्स कोर्ट। यहाँ पर देखिए मैं आपको ये क्यों बताना चाह रहा हूँ कि देखिए यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट अगर जाती भी है सरकार तो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन से हर अब कोई भी आप AFT का जजमेंट देखेंगे तो वो देखिए सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स या अपने पुराने जजमेंट्स को ही रेफर करते हैं, उसी के आधार पर जजमेंट देखे हैं। तो देखिए अगर 800 अपील्स एमओडी ने एक साथ डाली और उसको वापस एक दिन में ही जो है डिसमिस कर दिया गया तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट जजमेंट की तरफ। ये देखिए न्यूज़ है, SC Supreme Court expresses displeasure with union government's plea against soldiers disability pension. देखिए सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ज़्यादा कह सकते हैं दुख जताया था कि यूनियन गवर्नमेंट जो है डिसेबल्ड सोल्जर्स के खिलाफ जो है केस कर रही है, और ये बात है 30 मार्च 2022 की। यहाँ पर देखिए उन्होंने सारी बातें एक साफ बताया था कि Supreme Court has expressed disappointment over the union government filing appeals against a disability pension given to officers of the indianarmy, even in cases where the courts have settled the legal position already. देखिए आगे उसमें बताया गया, a bench led by Justice Sanjeev Khanna said, we must observe and express our displeasure at the manner in which the appellants have been filing appeals against grant of disability pensions even where the legal issue is settled. The court dismissed the union government's appeal against an order of the AFT on the payments of disability pension to a retired lieutenant colonel. देखिए यहाँ पर जो याचिका थी वो जो है लेफ्टिनेंट कर्नल साहब ने के अगेंस्ट में डाली गई थी और उसको माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जो है यहाँ पर खारिज कर दिया गया था। अब मैं आपको दिखाता हूँ माननीय AFT का एक जजमेंट। देखिए आप ये जजमेंट देख रहे हैं जो 5 मई 2022 का है। देखिए ये जजमेंट्स मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर आपको पता चलेगा कि जो AFT के जजमेंट्स हैं वो किस आधार पर होते हैं और उनका जो बेस है वो क्या होता है। हम देखिए इस केस में भी देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए इन्होंने अपनी पूरी बातें रखी, लेकिन मैं आपको सारी बातें ना बताते हुए यहाँ पर देखिए इनका केस आप देख सकते हैं, प्राइमरी हाइपरटेंशन का केस है, यानी एन ए एन ए केस है। और उस केस में जब जजमेंट आया तो कोर्ट ने क्या-क्या चीज़ें, जो ट्रिब्यूनल था उसने क्या-क्या चीज़ें रखी वो यहाँ पर देखने लायक है। तो देखिए यहाँ पर उनको दो चीज़ें डिसाइड करनी थी, whether the disability of the applicant is attributable और एग्रेवेटेड बाय मिलिट्री सर्विस, और whether the applicant is entitled for the benefit of rounding of disability element of disability pension. तो यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं, in law of attributability of a disability has already been settled by the honourable supreme court. Disability क्या है, वो केस जो है Dharmveer Singh versus union of India, यहाँ पर ये दो 13 का केस है जहां पर Disability को सेटल किया गया था कि Disability होती क्या है। तो देखिए उसके जजमेंट में से यहाँ पर कुछ पॉइंट्स जो है मेंशन किए गए हैं माननीय AFT के द्वारा। Disability pension to be granted to an individual who is invalid from service on account of a disability which is attributable to or aggravated by military service in non-battle casualty and is assessed at 20% or over, यानी 20% से ज़्यादा होनी चाहिए और आइदर एट्रीब्यूटेबल और एग्रेवेटेड होनी चाहिए। The question whether a disability is attributable to or aggravated by military service can be determined under the entitlement rules जो 1982 उस टाइम पे था, उसका रेगुलेशंस 173। अब उन 29.2 में क्या कहा गया, a member is to be presumed in sound physical and mental condition upon entering service if there is no note or record at the time of entrance. देखिए अगर आप सर्विस में ले रहे हैं तो आप ही के डॉक्टर्स जो हैं उनको यहाँ पर फिट करते हैं, बोलते हैं कि भैया हाँ ये सर्विस करने के योग्य हैं, इनमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये भी चीज़ देखनी होगी, अगर एंट्रेंस के टाइम में उनमें कोई दिक्कत नहीं है, कोई बीमारी नहीं है, और जब वो सर्विस से बाहर जा रहे हैं उनमें कोई बीमारी पाई जाती है, तो आप कैसे कह सकते हैं कि देखिए ये N A N A case है। इस चीज़ में in the event of his subsequently being discharged from service on medical grounds, any deterioration in health is to be presumed due to service. Read Rule 5 of Rule 14B. The onus of proof is not on the claimant employee. The corollary is that the onus of proof that the condition of non-entitlement is with the employer. यानी अगर आर्मी, एयरफोर्स, नेवी उनको ये प्रूफ देना है कि भैया ये नोट एंटाइटल नहीं है। A claimant has a right to derive benefit of a reasonable doubt and is entitled for pensionary benefit more liberally. 29.4, if a disease is accepted to have been as having arisen in service, अगर कोई Disability ऐसी है, डिसीज ऐसी है जो साफ-साफ पता चल रहा है कि देखिए सर्विस में रहते हुए हुई है, it must also be established that the conditions of military service determined or contributed to the onset of the disease and that the conditions were due to circumstances of duty in military service. यहाँ पर देखिए 14C जो है ये भी आपको साफ-साफ बताई जा रही है। If no note of any disability or disease was made at the time of individual's acceptance for military service, जब उसको मिलिट्री सर्विस में एक्सेप्ट किया गया था उस टाइम पे अगर कोई डिसीज Disability यहाँ पर नहीं पाई जाती है तो a disease which has led to an individual discharge और death will be deemed to have arisen in service. और अगर ऐसी कंडीशन में उनको डिस्चार्ज किया जाता है या उनकी डेथ हो जाती है तो देखिए उसको अराइजन इन सर्विस जो है माना जाएगा। Rule 14B, if medical opinion holds that the disease could not have been detected on medical examination prior to the acceptance of service and that disease will not be deemed to have arisen during service, तो the medical board is required to state the reason. Medical board को रीजन देना है कि भैया वो उस टाइम पे हमने चेक नहीं कर पाए थे लेकिन पुरानी है, तो उसके लिए एक बोर्ड का रीजन देना होगा।
And 29.7, it is mandatory for the medical board to follow the guidelines laid down in chapter 2 of the GMO 2002 Entitlement Rules, जो प्रिंसिपल्स हैं उसके आधार पर। तो in view of the settled position of law on attributability, we find that the RMB has denied attributability to applicant only by endorsing the disability primary hypertension is NANA by service on the grounds of onset of disability in September 2002 while posting in peace location. ठीक है, जब पीस लोकेशन में थे तब उनको ये हुआ, इसी कंडीशन में जो उनको Disability है वो नहीं दी गई। देखिए यहाँ पर साफ-साफ बताया गया कि देखिए पीस लोकेशन जो है have their own pressure of rigorous military training and associated stress strain of military service. Peace stations की भी जो हैं अपनी अलग समस्याएँ होती हैं, अपना अलग प्रेशर होता है, दबाव होता है, इन सब चीज़ों को यहाँ पर नज़रअंदाज किया गया था। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए और जो भी देखिए जो माननीय सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स थे, आप यहाँ पर देखते हैं, दूसरा जजमेंट भी यहाँ पर दिखाया गया है, union of India ORS versus Ram Avtar and ORS, civil appeal number 418 of 2012, जो 10 दिसंबर 2014 को यहाँ पर हुआ। जजमेंट में क्या पाया सुप्रीम कोर्ट ने? Dis-, disapproval of the policy of the government of India in granting the benefit of rounding of disability pension only to the personnel who have been invalid out from service and denying the same to the personnel who have retired on attaining the age of superannuation. यहाँ पर देखिए बहुत बड़ा पॉइंट है, अगर वो अपनी सर्विस पूरा करके रिटायर हो रहा है तो देखिए उसको जो है इसके लिए हकदार नहीं माना जा रहा है, और इस बात पर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने अपना डिसअप्रूवल दिया था। और ये सारे जजमेंट्स जो हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं, सब कुछ क्लियरली मेंशन है। और ये सारी चीज़ें मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि कोई भी जजमेंट अगर AFT की तरफ से आ रहा है तो वो ऐसे ही नहीं आ रहा है, अपनी मर्जी से नहीं आ रहा है, उसका एक पूरा बेसिस है। एक कह सकते हैं कि पूरा का पूरा जो माननीय कोर्ट्स ने, हाई कोर्ट्स हो, सुप्रीम कोर्ट्स हो, उन्होंने जो जजमेंट्स दिए हैं उनके जजमेंट्स को, उनकी लाइन को रखते हुए ये सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पर मानी जाती हैं। क्योंकि हमारा जो हाई कोर्ट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट हैं, उनके देखिए जजमेंट्स को आप एज ए रिकॉर्ड मानते हैं, और कोई भी अगर ऐसा केस आपके पास आता है तो उन्हीं जजमेंट्स पर आप जो है अपने डिस-, डिस्कशंस देते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको दिखाई, इससे आपकी समझ में एक बात आ जानी चाहिए कि देखिए अगर सरकार कोर्ट में भी जाती है, माननीय सुप्रीम कोर्ट में भी जाती है, इतने सारे केसों को बंच बनाकर एक साथ लेते हुए, तो उसमें कितने चांसेस हैं कि वो केस सुप्रीम कोर्ट में जाके जो है टर्न डाउन नहीं होंगे। क्योंकि इतिहास यही रहा है, क्योंकि जब कोई आपके पास रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, उनके आधार पर सारी चीज़ें हुई हैं, तो उनको नकारना जो है आसान काम नहीं होगा। हाँ, ऐसा हो सकता है कि आप Disability पेंशन देने में, केस को क्लियर करने में थोड़ा डिले कर दो, लेकिन जो न्याय है वो मिलेगा ज़रूर। और यही न्याय की जो है सबसे खास बात होती है कि हो सकता है कि थोड़ा लेट मिले, लेकिन मिलता ज़रूर है। तो ये थी आज की बड़ी जानकारी। अगर देखिए यहाँ पर केस में कुछ भी होता है, अगर आपको पेंशन नहीं मिलती है डेढ़ दो साल तक भी, तो आप निराश ना हो, आप इंतजार करें और उम्मीद करें कि कब देखिए माननीय जो है सुप्रीम कोर्ट में अगर केस जाता है, अगर जाता है तो ऐसी कंडीशन में ज़्यादा दिन इसमें नहीं लगने चाहिए। और यही हमारी जो है सबसे कह सकते हैं जितने भी पेंशनर्स हैं, जितने भी डिसेबल्ड सोल्जर्स हैं, उनसे उम्मीद है कि देखिए आप उम्मीद ना हारें और अपने जो जजमेंट्स हैं, अपने जो केस हैं, उसको लेकर होल्ड करके रुके रहें जब तक कोई भी आपका जो है यहाँ पर पेंशन नहीं मिलती है या कोई आपको फर्दर गाइडलाइंस नहीं दी जाती है। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।